एक बार फिर से ईशान किशन का शतक आ चुका है। जी हाँ, बीबीटी नहीं बल्कि Duleep Trophy 2024 में इंडिया सी के लिए खेल रहे ईशान किशन का शतक आ चुका है और ये शतक जो है वो बहुत ही ज्यादा क्रूशियल टाइम पे आया, जहां पर ऋतुराज गायकवाड़ जो थे वो रिटायर्ड हर्ट हो चुके हैं, यानी कि दो बॉल खेलने के बाद मैदान से बाहर हो गए थे। टखने में थोड़ी सी चोट की वजह से, मोच की वजह से जो है वो मैदान से बाहर चले गए थे और उसके बाद ईशान किशन आए और ईशान किशन ने शतकीय पारी खेली। अब देखिए Duleep Trophy में गजब का शतक आया है और एक बार से क्या Team India के लिए बुलावा आ गया है। अब देखिए बीबीटी में प्रदर्शन करने के बाद Duleep Trophy में मौका था खेलने के लिए, लेकिन चोट की वजह से ईशान किशन जो है वो पहले राउंड में अवेलेबल नहीं थे। स्क्वाड में नाम था लेकिन चोट की वजह से ईशान किशन जो है वो ये मैच नहीं खेल पाए। लेकिन दूसरे राउंड के लिए भी जब अपडेटेड स्क्वाड का ऐलान किया गया वहां पर भी ईशान किशन नहीं थे, लेकिन अचानक से जब मैच शुरू हुआ और जब प्लेइंग इलेवन आई तो इंडिया सी के प्लेइंग इलेवन में ईशान किशन को मौका मिल गया। और चौंकाने वाली बात यह थी कि इंडिया डी का हिस्सा थे ईशान किशन, लेकिन इंडिया सी के लिए उन्हें चुना गया और ईशान किशन ने अपना 100% दिया। आप देखिए बार बार उनकी अग्नि परीक्षा हो रही है। बीबीटी में प्रदर्शन करने के बाद ये लगा कि Duleep Trophy खेलेंगे, लेकिन Duleep Trophy के पहले राउंड में नहीं थे, दूसरे राउंड में शतक लगाया, लेकिन उसके बावजूद भी Team India का टिकट नहीं कटा पाई। यानी कि जो स्क्वाड सामने आया है पहले मैच का वहां पर ईशान किशन नहीं है। क्या दूसरे मैच में जो दूसरा मैच खेला जाएगा वहां पर ईशान किशन अवेलेबल रहेंगे? क्योंकि जिस तरीके से बल्लेबाजी ईशान किशन करते नजर आए और स्ट्राइक रेट देखिए आप, नब्बे से ज्यादा का स्ट्राइक रेट। शतक की बात करें तो 121 बॉल पर उन्होंने अपना शतक जड़ा है। 14 चौके, दो छक्के इस बल्लेबाज के bat से देखने को मिले और एक टेस्ट मैच में इस तरीके की पारी खेलना अपने आप में बड़ी बात होती है। और ईशान किशन ने अपने आप को हर बार प्रूव किया, चाहे वो बैटिंग की बात हो, चाहे वो विकेट कीपिंग की बात हो। और जब बात आती है, इतने सालों से हमने देखा है कि लगभग एक साल हो जाएंगे ईशान किशन को हमने लास्ट बार जो है वो साउथ अफ्रीका सीरीज में देखा था। उसके बाद से 2024 में ईशान किशन Team India में किसी भी टीम का हिस्सा नहीं हो पाए, यानी कि चाहे वो इंग्लैंड सीरीज हो, चाहे वो अफगानिस्तान सीरीज हो या फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो, वहां पर भी ईशान किशन नहीं दिख पाए थे। तो एक लंबे अंतराल से अपने मौके की तलाश में लगे हैं, कब उन्हें Team India में मौका मिले। और बात की जाए यहाँ पर बीसीसीआई की, तो बीसीसीआई ने भी उन्हें सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट से हटा दिया है। अभी तक भी उन्हें सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जो वो नहीं मिला है, तो उससे भी जूझ रहे हैं, अपने प्रदर्शन को और भी अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि बीसीसीआई की तरफ से ये भी फरमान दिया गया है कि जब तक आप घरेलू क्रिकेट नहीं खेलेंगे तब तक आपको Team India में जगह नहीं मिल पाएगी। तो ईशान किशन ने बीबीटी यानी कि बूची बाबू टूर्नामेंट्स में झारखंड के लिए शतकीय पारी खेली थी और अच्छी विकेट कीपिंग भी करते नजर आए। अब Duleep Trophy के दूसरे राउंड में हमने देखा कि Team India सी से खेलते हुए उन्होंने गजब का प्रदर्शन किया, शतकीय पारी खेली और एक क्रूशियल टाइम में टीम के साथ जुड़े, यानी कि जब ऋतुराज गायकवाड़ रिटायर्ड हर्ट हो गए थे, दो बॉल खेलने के बाद मैदान के बाहर चले गए थे, उसके बाद हमने देखा कि पाटीदार ने तो यहाँ पर थोड़ा सा माहौल को संभाल लिया था, गेम को संभाल लिया था, लेकिन ईशान किशन आए। उम्मीद वही थी कि क्या ईशान किशन का बल्ला बोलेगा, लेकिन इस मैच में हमने देखा कि शतकीय पारी आ चुकी है, एक सेंचुरी आ चुकी है। और अगर फर्स्ट क्लास क्रिकेट की बात करें तो ये सातवां शतक ईशान किशन का है। तो ईशान किशन की जो बल्लेबाजी है वो तो धुआंधार है, लेकिन Team India में कब इन्हें मौका मिलेगा, क्या दूसरे टेस्ट मैच में ईशान किशन को मौका मिल सकता है, आपको क्या लगता है कमेंट करके फटाफट से बताइए। वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक शेयर भी कर दीजिए। इसके अलावा अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ फेसबुक या फिर इंस्टाग्राम पर ये वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को फॉलो जरूर कर लें ताकि भी खबर मिस ना होने पाए।